है आप सब अच्छे होंगे देखें फ्रेंट्स एब इस टू आटो है डिया लाटो और फ्रेंट्स इसका प्रोब्लम है कि देखें आयल लिकेज हो रहा है यहां से और दूसरा कारण है फ्रेंट्स की जब इस्टार्ट इंजन को कर रहे हैं तो गाड़ी बहुत पठाक-पठ दूसरी को करते हैं तो फ्रेंट्स सबसे करेंगे इसक़षप इसके हैंहेट को डीला नあーत जो दूसरे वाले को चेक करते हैं फ्रेंट्स यह थ diesen थीक टाइट टू भीला नहीं ह है लेकिन इधर वाला जो है तो फ्रेंट्स इसको अगर हम टाइट कर देंगे तो इंजन के अंदर में जो फटफट की जो आवाज आ रही वो तो बंद हो जाएगा लेकिन इसका एक और जो कारण है आईल लिकेज का तो उसे आईल लिकेज को पूरा करने के लिए फ्रेंट्स इसको क्या करेंगे चिंडिया को खोल करके इसमें हम अची तरह से सुलेशन को लगा करके इसके बाद हम रोकर साफ को एसेंबल करेंगे ताकि मेरा जो आईल जो नीचे से लिकेज हो रहा है हेट के पास से वहां से आईल लिकेज हो तो ऐसे लिकेज नहीं होता है सुलेशन अगर नहीं भी देंगे अगर टाइड भी करेंगे तो कोई दीकत नहीं करेंगा फ्रेंट्स लेकिन हाँ फिर भी थोड़ा सा suspense बना रहेगा कि वहां से आई लिकेज होगा कि नहीं होगा तो इसके लिए सुलेशन अगर देढ़ेंगे तो suspense भी खतम हो जाता है तो इसलिए काम किसी भी इंजन का करने के लिए फ्रेंट थोड़ा सा धैरे की जरुवरी होता है थोड़ा सा एडवांस दिमाग लगाना पड़ता है तो काम अच्छा होता है तो इसमें क्या करेंगे कि इसमें सुलेशन थोड़ा लगा देंगे और सुलेशन लगाने के बाद रोकर को हम सेट करेंगे तो सुलेशन लगा कर दें इसको रॉकर को हम सेट कर दिये हैं रॉकर करने के लिए इसको अच्छी तरह से बैठा करके हेट करना टाइट कर देंगे तो फ्रेंट पूसरड जो इसका होता है आपका इनलेट का जो पूसरड रहेगा केमफलावर अंदर वाला लगेगा रड और एकजास्ट में बाहर वाला केमफलावर का रड लगेगा इसमें चुणिया में तो इसका अलग-अलग होते हैं सब तो फ्रेंट से सारे चीज़ को लगा कर मैंने टाइट का दिया है और इसे स्टार्ट करके देखने कंप्रेसर भी आपने देखा आवाज वो सुना था वो आवाज भी खतम हो गया और दूसरा इसका जो हैसो की आईल भी लिकेज का भी काम हो गया तो फ्रेंट्स अगर आपके आटों के अंदर में आईल लिकेज हो या इंजन सूबह में स्टार्ट नहों या फटफट की आवाज आती हो स्टार्ट करने में तो आप बेसक एक बार हेट का नट को जो हैसो की चेक कराएं अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चनल को प्ली की चेरका दे मिल्ते अगर ऑे अगाज यांद काु अग्ण अग्स स्टार्ट नहों करता हैस्त।